नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's blog पर। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करी थी जिसके अंदर मैंने money plant में मॉस स्टिक लगाने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, किस तरीके से हम अलग अलग तरीके से मॉस स्टिक बनाकर अपने money plant में लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ें शेयर करी थी। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग किस तरीके से अपने money plant के पत्तों को ज़्यादा चमकदार बना सकते हैं, किस तरीके से हमारा money plant ज़्यादा से ज़्यादा घना दिख सकता है, ये सारी चीज़ें शेयर करने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। यहाँ पर आप लोगों के पास सामने इस समय जो money plant की अलग अलग वैरायटी है, इसमें ये नॉर्मल गोल्डन pothos है आप लोगों के सामने, जो हर कहीं आप लोगों को लगा हुआ दिख जाएगा। इसकी पत्तियां देखिए काफ़ी ज़्यादा शाइनी हैं और काफ़ी ज़्यादा ये प्लांट जो है आपका बुशी बन चुका है। और इसके बाद ये अगली वैरायटी जो आप लोगों के सामने है, इसको नियॉन pothos के नाम से जाना जाता है। इसके जो पत्ते होते हैं ये पैरेट ग्रीन कलर के होते हैं और जो नए पत्ते इसके खासकर निकल के आते हैं वो बिल्कुल जो है जिस तरीके से तोते का कलर होता है बिल्कुल वैसे ही होता है। अगली जो वैरायटी है इसको एंजॉय pothos के नाम से जानते हैं। आपके गोल्डन pothos और नियॉन pothos की अपेक्षा जो है ये थोड़ा स्लो ग्रोथ करता है, लेकिन ये भी काफ़ी ज़्यादा घना हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए नीचे से ये खूब ज़्यादा घना हो चुका है। मैंने मॉस स्टिक भी लगा दी है इसके अंदर, यहाँ तक देखिए ये चढ़ चुका है। और मैंने ये तो अभी हाल में ही लगाया हुआ है और इसको जो है फिर से अपने हाथ से ऐसे ही बनाकर मॉस स्टिक दे दी है। यहाँ पर ये मेरे छोटे छोटे हैंगिंग पॉट के अंदर लगे हुए हैं, ये दोनों नियॉन हैं और ये दोनों एंजॉय pothos हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये money plant के जो पौधे होते हैं ये हमेशा जो है ब्राइट लाइट के अंदर ही सबसे अच्छा ग्रो करते हैं। अगर आपके इनके पत्तों की चमक जो है बरकरार रखनी है या फिर जो है इनके पत्तों के अंदर खूबसूरती और इनका घनापन देखना है तो हमेशा इनको ब्राइट लाइट में रखिए, जहाँ पर सूर्य का इनडायरेक्ट प्रकाश जो है इनके ऊपर पड़ता रहे। मतलब डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े और इनडायरेक्ट सनलाइट पड़े तो ज़्यादा ही बेहतर होगा। ब्राइट लाइट इनके ऊपर पूरे दिन की अच्छे से इनको मिलती रहे। अगर आप ज़्यादा शेडी एरिया में रख देंगे तो वहाँ पर जो है इसके पत्ते बड़े पतले पतले से लचीले से आएंगे, वो देखने में अच्छे नहीं लगेंगे, ब्रांचेज भी लैगी आएंगी, वो चमक नहीं होगी इनके अंदर। इस वजह से कंप्लीट जो है शेड में भी इसको मत लगाइए। और अगर सनलाइट इसको ज़्यादा मिलेगी तो पत्ते इसके बर्न होंगे, भूरे होंगे, पीले होंगे और धीरे धीरे करके ख़राब होते रहेंगे। तो पहली चीज़ सनलाइट है। दूसरी चीज़ मिट्टी की। मिट्टी जब इसके लिए बनाइए तो इसके अंदर 40 परसेंट आप जो है गार्डन सॉइल रखिए, 20 परसेंट कोकोपीट रखिए, 20 परसेंट कंपोस्ट रखिए और 20 परसेंट सैंड रखिए। मतलब गार्डन सॉइल की मात्रा ज़्यादा है, बाकी तीनों की जो है वो 20 20 20 प्रतिशत।
रही बात जो है आपके इस प्लांट के लिए वाटरिंग की, तो आप लोगों को पता होगा कि ये पौधा जो है पानी में भी खूब अच्छा ग्रो करता है, लेकिन वही यही पौधा जब मिट्टी में लगाया जाता है और जब इसको पानी ज़्यादा लग जाता है तो ये पौधा मरने लगता है। मतलब पानी हमको मिट्टी को चेक करके नमी बनाकर रखनी है, नमी बिल्कुल भी नहीं ख़त्म होनी चाहिए, क्योंकि अगर एक दो दिन भी इसके अंदर जो है नमी थोड़ा डिसबैलेंस होती है तो फिर इसके पत्ते मुरझाकर लटक जाते हैं और नेक्स्ट डे अगर आप पानी देकर ठीक भी कर लेते हैं तो वो पत, कुछ पत्ते जो नीचे की साइड के होते हैं वो जिनको जाना होता है जल्दी, जिनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होने वाली रहती है, वो जल्दी जो है वो पीले होकर गिरना शुरू हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि अंडर वाटरिंग भी नहीं होना चाहिए, लेकिन ओवर वाटरिंग ना होने पाए इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। अब बात आती है फर्टिलाइज़र की। फर्टिलाइज़र इसके लिए जो है, क्योंकि ये एक फ्लावरिंग प्लांट नहीं है, इसके अंदर कोई भी फ्लावर्स नहीं आने हैं। अगर फ्लावरिंग प्लांट होता तो हम शायद फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र देते, या फिर जो है हम इसको पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र देते, लेकिन आपका ये पौधा जो है इसके पत्तों के अंदर सिर्फ ग्रीनरी और जो है वेरिएशन होता है, वेरिएशन होता है। इस वजह से सिर्फ इसको नाइट्रोजन युक्त फर्टिलाइज़र अगर हम देते हैं तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट जो है वो निकल के आता है। मतलब कोई भी फर्टिलाइज़र देंगे उसमें जो है जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होंगे लाइक पोटेशियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, ये सारी चीज़ें तो होती ही हैं, लेकिन मात्रा डिपेंड करती है किसके अंदर ज़्यादा और किसके अंदर कम होती है। तो अगर हम गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट देते हैं तो उसके अंदर नाइट्रोजन ज़्यादा मात्रा में मिलती है। यही वजह होती है कि जब हम अपने फ्लावरिंग प्लांट को कंपोस्ट देते हैं तो उसके साथ जो है पोटेशियम रिच, अगर जैसे पोटेशियम पसंद करने वाला पौधा है तो उसको हम पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र दे देते हैं, अगर फास्फोरस पसंद करने वाला पौधा है तो उसको फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र दे देते हैं। लेकिन आपके इस पौधे को आपको सॉलिड फॉर्म में हर तीसरे महीने जो है सिर्फ और सिर्फ कंपोस्ट ही देना है, हर तीसरे महीने सॉलिड फॉर्म। बात आती है लिक्विड फॉर्म की, तो आपको हर पंद्रह दिन पर इसको, इसके ऊपर लिक्विड फर्टिलाइज़र का स्प्रे करना है। बदल बदल कर आप कर सकते हैं, जैसे कि आप, मैंने आप लोगों को इसके लिए मिल्क फर्टिलाइज़र बताया था कि आपके पास कच्चा दूध हो गाय का, उसका एक चम्मच लीजिए, एक लीटर पानी के अंदर डालिए और इसके पत्तों के ऊपर स्प्रे कर दीजिए। इसके पत्तों के अंदर साइन ग्रोथ इसकी जो है वो काफ़ी मेंटेन होकर आएगी। वहीं एफ जो वाइट फ्लाइज वगैरह कभी कभार इसके ऊपर आ जाती हैं वो भी जो है इनसे दूर रहेंगी। दूसरा जो फर्टिलाइज़र है वो कंपोस्ट से ही तैयार किया जाता है। कंपोस्ट को भिगाकर 24 घंटे के लिए रख दीजिए और उसके बाद जो है आप उसको छान कर अलग कीजिए, दोगुने पानी में मिक्स करके आप इसकी रूट्स में भी डाल सकते हैं, साथ ही साथ इनके ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं। और सीवीड का मैंने आप लोगों के साथ बताया था कि सीवीड भी जो है, आप सीवीड का जो लिक्विड फॉर्म होता है उसको भी आप एक ढक्कन लेकर एक लीटर पानी के अंदर डालकर जो है इसकी रूट्स में भी डाल सकते हैं और साथ ही साथ पत्तों पर भी स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर जो पत्तों के अंदर साइन और जो पत्तों के अंदर ग्रीनरी हमको ज़्यादा चाहिए होती है, मैं आप लोगों को इसके ऊपर जो है वो थोड़ा कम कहूँगा, क्योंकि जो वेरिगेशन वाले पौधे होते हैं, मतलब जिनके अंदर ये वेरिगेटेड लीव्स जिनकी होती हैं, उस पर मैं अभी आपको जो बताने वाला हूँ उसको मत करिएगा। लेकिन ये जो ग्रीन लीव्स वाले पत्ते होते हैं, ग्रीन लीव्स वाले प्लांट होते हैं, इनके ऊपर आप बड़ी ही ईजिली जो है उस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अभी आप लोगों को मेरे हाथ में ये जो चीनी जैसा वाइट कलर का पदार्थ दिख रहा है, ये आपका एप्सम सॉल्ट है, जिसे मैग्नीशियम सल्फेट के नाम से जाना जाता है। मैग्नीशियम सल्फेट में मैग्नीशियम और सल्फर की बहुत अच्छी मात्रा होती है। इस वजह से जो है अगर हमारा कोई प्लांट जिसके अंदर पत्तियों में सिकुड़न आ रही है या फिर पत्तियों के अंदर चमक नहीं है, पत्तियां छोटी आ रही हैं या फिर पत्तियों के अंदर ये खराबी है कि वो जल्दी जल्दी पीली पड़कर गिर रही हैं, तो अगर आप इस चीज़ को अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले ये पत्तों के ऊपर जाकर फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है वो अच्छा करता है, जिसकी वजह से जो क्लोरोफिल बनती है ग्रीन कलर के पत्तों में, जिसके कारण जो है पौधों में ग्रीनरी बनती है, उसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो करना कुछ नहीं है, जैसे कि आपको अगर एक लीटर पानी आप ले रहे हैं तो उसके अंदर एक टेबल स्पून इसका डालकर जो है खूब अच्छे से सेक कर लेना है और ये बहुत ही अच्छा डिज़ोल्व होता है पानी के अंदर जाने के बाद। एक तरफ आपने डाला, दूसरी तरफ ये डिज़ोल्व हो गया। और यहाँ पर ये मेरा जो स्प्रे बॉटल है ये दो लीटर का है, इस वजह से मैंने इसके अंदर लगभग जो है वो दो टेबल स्पून इसका ले रखा है। और एक तरफ अगर डालेंगे तो दूसरी तरफ ये तुरंत ही झट से डिज़ोल्व हो जाएगा। अच्छे से घोल लेने के बाद मैं फिर से एक बार रिपीट करना चाहूँगा कि आपको इसका स्प्रे सिर्फ हरे कलर की पत्तियों वाले पौधों पर करना है। वो पौधे जिनके पत्तियों के अंदर वेरिएशन हो, वेरिएशन हो, जैसे कि ये अभी आपका जो एंजॉय pothos है, इसके पत्ते ग्रीन और वाइट का एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं। ऐसे ही मार्बल क्वीन होता है जो वाइट और ग्रीन का कॉम्बिने के कॉम्बिनेशन से जो है वो बनता है। तो उन पत्तों के ऊपर आपको स्प्रे नहीं करना है, सिर्फ जिनके ऊपर आपको ग्रीनरी चाहिए हो, सिर्फ उन्हीं के ऊपर आपको खूब अच्छे से जो है इसका फोलिएज स्प्रे जो है वो कर लेना चाहिए। इससे पत्तों के अंदर चमक तो आएगी ही, साथ ही साथ पत्तों की साइज़ भी बड़ी होगी और पत्तों के अंदर जो बाकी सारी समस्याएं जो पत्तों से रिलेटेड होती हैं वो सभी जो हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। तो money plant के ऊपर आप इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं, ख़ास तौर पर जो है नियॉन pothos और गोल्डन pothos के ऊपर। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही किसी नई वीडियो नई अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए bye bye and take care.